हलो श्रीवेद इंटरनेश्टर स्कूल सेक्टर 25 स्टांडर 11 इंग्लिश मिडिया चलो गुजराती सब्जेक्ट साथे आपड़े एक वार फरी थी चेप्टर चेप्टर 5 नी वाद करिये जिनों नाम छे पितानी शेवा कुजराती साहित्यमा प्राचीन यूग मध्यकाली न यूगेले आपड़े नर्सी मेता प्रेमान नंदी वाद करिये थी पण हवे साक्षर यूगनी अंदर सुधारक यूगनी अंदर आपड़े आईये छे लेके नर्मदने दलपतराम नो यूग अपड़े एक कवीतान आनपणों बनता दा उंट कहे आ सबामा वाका अंग वाड़ा बूंडा बूतर मा पसुओने पक्सियो अपार छे बगल्लानी डोक वागे कुतरान वाको आसंसार छे तो एज यहनों कवी दलपतराम दलपतराम थी आ कवी नात्यकार निबंदिकार दलपतराम डाहा भाई कवी नो जन्म एम ना वतन वढ़वान मां थायो सायर थे त्यों अमधावाद रहता कामकाच के लिए वो लोग अमधावाद में रहते अर्वाचीन गुजराती कवीताना आधुनिक हमारी जो कवीता है यहना सुधारक यूगना तेओ प्रथमने महत्वना सर्जक छे सुधारक यूग जासे गुजरादी साहित्य में चेंजिस आये है वो यूग तेना पहला कवी यहलेके दलपतराम छे सुधारानी द्रश्टिये पन तेमने गुजराती नी मोटी शेवा करी तेमनी पासेती दलपत काव्य फा फार्बस वीरह कवी एलेक्जांडर फार्बस लंडन के थे वोलो और कलेक्टर हो बनके जब अंग्रेजों का रास था नाम पर तब कलेक्टर के पर एमदाबाद में आये थे और फिर वो गुजराती साहित्य में इतने उनको पसंद आ गया कि उन्होंने गुजराती में लि खाता व्यास वेंचरीत्र हुन्नर खान नी चड़ाई बहुत सारे उन्होंने किताब लिखी तेमनी समगर कविता दलपत गरंथावली ना त्रण भाग मों प्रकाशित थाई चे उनकी सारी कविताये दलपत गरंथावली नाम के जो पुस्तक आते उसमें तीन भाग में प् खायली एमनी कविताव मनोरंजन साथे नितिबोध पण आप यमाक वणानु प्रस अलंकारो छे ग्रामर यहनी अंदर अने एकदम मजा आवे एवी अने साधी भाषा में आमने कविताव लखी छे तेमने लक्ष्मी अने मित्याबिमान नामना बे नाटको पण आप खुब कोमेडी थी भरपूर नाटक छे मित्याबिमान भूत निबंद ग्न्याती निबंजिवा निबंदव पण लापया छे तेमना चंद सास्त्र ना दलपंद पिंगर पुस्तके एमने कवियो ने प्रेणा आने माग दशन पूरा पाड़या छे तेमने संपादन केटलूग महत्वनु कारियेपन करिऊ गुजरात वर्णाकिनल सोसाडी लेहालनी आपड़ी गुजरात विद्यासबा जे साहित्य के साथ जो लोग जुडे है उनके लिए ये कारिये करती संस्ता है गुजरात वर्ण्याकिनल सोसाडी जिसका अभीका नामे गुजरात परन्तु एमां पितानु स्थान पण कहीं ओछू न थी देखो बच्चे को बच्पन से बड़ा में उसको संस्कार का सिंचन करने में मां का रोल है वो सबसे उपर है ठीक है पर पिता का रोल भी उनसे कम है नहीं आ काव्यमा बाड़ाके पिता जी ने करेला लाड तोफानाने मस्तीनु मद मिठू गान थाई शे आजनु जी आपड़ू काव्ये चेमां एक बाड़ाके पोता ना पिता जोड़े जे लाड मस्ती करेली छे आएना उपर दी बनावेलो गीध छे जन्म थी पाड़ी पोशी न पोता ने मोटो करनार पिता जीनु रूण अही आभार द्वारा व्यक्त थाई शे नानपण थी लईने अत्या सुधी बाड़ाके ने मोटो करेओ पिता जे लाड कोड थी यहनु रूण के हम बोलते ना इसका रीन हम क्यासे चुकाएंगे माता पिता गा तो ए रीन आनी अ जारा खराब नो विवेक सिख्वयों पोता ने माटे अनेक कश्ट सवन करी छत्रशाया बन्या जो बजपन से हम पापा के साथ मस्ती करते हैं उनसे हम अपनी बात मना लेते हैं वो सब हम पापा के साथ करते हैं और फिर भी बापा ने बहुत बुश्किले सहन करके हमें समाज वच्चे मानवतु स्थान अपावियोंने पिता जी प्रत्य रून चुकवा तेमज आजीवन सेवा करवानी इच्छा सेवता कविये एमनी पित्रु भक्तिनू उत्तम दश्टांद पूरु पित्रु पित्रु एले पिता पिता नी भक्तिनू इया उदारा आ संसार में नाम थाई उचे मनी नाम ना थाई छे बणावी गणावी ने मोटा थाया छे ये दरेक वस्तु एमना पिता थी मड़ियुँ छे ते पिता ने आभारे व्यक्ति करवा माटे आ गीत लख्यु छे भुजंगी माँ छे शरुआत करिये आजनू स्टांडर्ड एल रचना छे छड़ो हुँ हतो छोकरो छेक छोटो पिता पाड़ी पोसी मने की धो मोटो अंत्यानू प्रास मा रचेली रचना जो अंत्यानू प्रास अलंकार शे अलंकानी वाद करू चो वसद्यान राग जो अंत्यानू प्रास अंत्यानू प्रास अले अंत्यानू प्रास अलंका नू उदारान छे जो छोटो मोटो ब्य पंक्ती छे जो छडो हूं हतो छोकरो छेक छोटो पिता पाड़ी पोशी मने की ध मोटो छोटो अने मोटो पहली पंक्ती नो छिल्लो शब्द बिजी पंक्ती नो छिल्लो शब्द तो बनने शब्दों छे एक जिवा आछे बोल नानु बाळक हतो त्यार्थी पिताए पाड़ी पोशी एलेके मने उचेरी अने मोटो करेओ छे की दमोटो एलेके मोटो करेओ छे रुडी रीत थी राखता राजी राजी बल आ केम आबार भुलू पिताजी जो राजी पिताजी राजी पिताजी जी जी आयू अंत्यानु प कियो दिवक पड़वा देता नथी मोह लगपलवा प्रिया कर एमए दरएक करवानी अन्ने राजी राखवानी क्रिया गड़ी मूछ तानी कदी अंतरे रीष आपे न आणी चड़ी छाती ए जब पिटा जी लेट जाते तो मुझह लेट जाते हम उनके सीने पर बेढ जाके उनकी मुझह से खेलने लगते ना तो में अंतर अन्दर विया झुशो थोड़ histori अमें पिता जी ने अई आपड़ा दलपतराव कवी छे ए पिता जी ने कहाँ छे कहुँ तमारी चाती उपर ब्यासी ने तमारी मुछो खेंच तो तो पन तमें तमारी अंदर थोड़ो पन गुसोल आवता हता नई रीस करता हता ने कहुँ मैं मुखे ते कर्यू हाजी हाजी बला के मा भार भूलू पीता जी कहुँ मैं मुखे ते कर्यू हाजी हाजी बीजानम्मनी लाइन के कहुँ मैं मुखे मैं मौटा मा थी जे शब्दों मेरे मुख में से जो शब्द निकल गए मौ में से वह आपने हाजी हाजी के हाँ बेटा हो के बेटा हो जाएगा बेटा ये ठीक जा जी मने सारी शिक्षा सिखावी सुधार मुझे अच्छी शिक्षा देखे अच्छा एज्यूकेशन देखे मेरे अंदर सुधाल लाए मुझे अच्छा इंसान बनाया है मेरे अंदर मुझे शिक्षा दिया है नौलेज दिया मुझे पड़ाया मने बनावयो छे गणावयो छे सारी शिक्षा पावी छे अने मने सुधार्यों छे मुझेक बाड़ा कदो मने समाजनी जीवननी खबर हती नई पणा अत्यारे सुधार याने मारी जे नामना थाई छे तो एकोणे आपी छे तमे के वडिया आपी विद्या विवेक वदार्यों सुधार्यों सारी शिक्षा सिखवी मने सुधार्यों छे सारो मानस बनाव छे नियनी साथे विद्या एले ग्ण्यान आपी अने मारो विवेक छे ए वधार्यों छे ग्ण्यान आपी अने विवेक विनम्रता ए मारी वदी छे क्या बोलू क्या ना बोलू कोने किटलू मान आप पूपनीस हमें किपलो बोलू कया रै रितने बोलोओं कई रितने बोल्वों सु करवों फू ना करवों कई रितने करवों अ दरेक वस्तु तमे बपनाबेद सीधाधी रंगवलों पीता हैं बंद्री यतले सारी सारी वातना भेद सी धाधी 라 Grand सारी वात नो जे भेद छे मर्म है हम बोलता है न का इसके अंदर कुछ मर्म है कि सारी वात नो बेद गया सारी वात छे अखराब वात छे न सारी वात छे तो एनू थी सू फाइद हो के सू लाब थाई सके छे तो ये सारी वात नो जे भेद छे ए सीधो ज दीकता जी ले सीधो आपेओ सारी वातनों जे भेदा तो ये सिधो जापेओ छे तमने कि आ सारी वात के वाइन तमें आ करो ये वू ग्न्यान तमने सिधू आपेओ छे तो तमारों आ बार हुँ कई रिते भुली शकू छू कदी कोटी कोटी सही कष्ट काया मने छाती मौलै करी छत्र छाया सुगि कदी कोटी कोटी सही कष्ट काया एले के घणा बदा दुखो काया काया एतले शरीर घणा बदा दुखो तमें सरीर उपर वेठ्या छे मतलब के एना पिता ने कवी कहे छे कष्ट एतले दुख के तमें असंख्य कोटी कोटी अबड़े के असंख्य दुखो तमें सही पर वे तुमें तमारा सरीर उपर दूख वीटी यह ने मने पोतानी छाती यह वरगाड़ी यह चत्र छाय हम लोग जैसे बारिष में छाता लेते हैं तो च्छाता भीगता है हमें भीगने देता नहीं वैसे पीता जी हमारी छत्र छाय है वो दूख अपने पर सहिन करते हैं पर हमको अमें दूख देने लगते नहीं हम पर कोई भी दूख आये आचाये तो पिता जी अपने पे ले ले लेते हैं तो यहां पी वही बात किये के कोटी कोटी सही कष्ट काया तमें तमारा उपर सरीर उपर बधाज दूख सहन करी लिदा अने मने तमें छत्र चाया नीचे राक्यो बला केमा भार भुलू पिता जी अती वधारे प्राण थी प्यार जे प्राण अंदर जीवती पन वधारे प्रेम जे तमें मने करता हता मने आपता तमारा जीवती पन वधारे प्रेम मने आपता हता ए आभार तमारो हूं कई रिते भुलू पिता जी पछी जो मने दुखी अत्यानत आनंद लेता सुखे मागी वस्तु मने लावी देता मने देखि अत्ययन्त आनन्द देता हमाग देता अने मुझे पण वस्तु मागू ये तमें होसे होसे सुखे थी ये वस्तु लावी देता हता पछी आगर के पुरो पाड ते तो भूले पुत्र पिताजी बला के मा भार भूलू पिताजी पुरो पाड ते तो भूले पुत्र पाजी भला के मा भार भूलू पिताजी तमारो जे आटलो पाड छे ए भूले ए पुत्र पाजी ए तो पुत्र के वायाज नईय जे आखलो बदो तमारों उपकार छे पाड इले उपकार छे ये जो बुली जाये तो ये पुत्र छे नै तमारों आबार हूं के आङज बुली जाओ वड़ा वाकमा आवू तो रांक जानी, दिदो धंड देता दया दील आनी, वड़ा वाकमा आवू तो रांक जानी, रांक इले गरीब जानी, वड़ा वाकमा आवू, वड़ा इले कदाच, जो हूँ वड़ी, कोके दिवस जो वाकमा आवे ले के, कोईक अपने इमके एंग व दिल आणि यटले लावी दिल मां दया लावी अने मने दन्द देता अ यह लेकर मने कोई दन्ड आपता ता नि मने दया के गरीपळों जानी अने मने छूडी देता तो ए मने दया आड़ो समझी मारे मारे मा दया लावी अने मने ए प्रकारे दंडापता तजीस ने देहे न दीधी पिडाजी भला के मा भार भोलू भी तजीस ने यह मारो प्रेम छोडी ने मने सरीर उपर कोई दी वस पिडा आपी नथी यह मने कोई दी उस मारे ओ नथी यह मने पिडाजी तो आ तमारो आब भार हूं क्यमनो भुलू पिताजी पणावी गणावी किदो भाग्ये शाडी दथा तुछ जेवी बूरी टेव ताडी जो बनावी गणावी मने पड़ा लिखा के मने खुब नशीबदार बनावे ओ छे बनावी गणावी अने हुँँ आजे आवडों मोटो कवी बने ओ छोग कवी यह वुक्या छे कि आखलू नामना छे तो आत्वा कोई पण वेक्ति होए जे नामना मेड़वे छे कें तो य आ जन समुदाए मां समाज नी अंदर एमनी आटले किर्ती अशोगा था जे दरेक जग्याए गुझी रही छे बला के मा भार भूलू बिता जी तो ये कोना कारणे एमनू नामना थाई छे एमनी आयस गा था केम गुझी रही छे तरेक जे एमना पिता है एमने सारा संसकार आपे एमने बनावे गणावे एमने उचेरी अने मोटा करया एटला माटे तमारो आबार हूं क्या अमनो बुलू पिता जी लिदो लावने लाव सारो गणू गणू हूं ता तते तो तमारो लिदो लावने लावने लाव लावो अपने के जैंके लावो मौको जे अत्यार आगर जे सारो लाहवो लाईश अत्यार सुधी मा जे लाहवो में लिधो छे न आगर जे सारो लाहवो लाईश ये बधाज हूँ तमारो उपकार गणू छो ता ता तेले पिता पिता भगवान ता तेले भगवान भगवान पिता एम कई शकाए के गणू गणू हूँ ता ते तो तमारू मने अत्यासुदी मान जे लावो मड़ेओ छे नागण हूँ लई से बधु तमारू छे केम के जो तमे ना हो तमे सारी सिक्षा ना पियोट सारू नोलेज ना पियोट सारा संसकार ना प्याद तो आमा थी कहीं मने मड़त नै सदा सूख सारू उपायो राजया जी बला केम आभार भूलू पिता जी सदा सूख सारू उपायो राजया जी यहमने जितला पन उपायो करया छे जितलू पन कारिये करू छे सारा सूख माटे मारा सूख माटे तमे अत्यासुदी मा सारा कारियो करया छे तो बला केम आभार भ बूलू के तमी जितला पन कारियों अत्यर सुधी मा करया चे जितला पन उपायों करे सेना माटे के अमारा सुख माटे मने निर्खता नेत्रमा नीर लावी लैदा बता चाती साथे लगावी मने जोई इन तमारी आखो मा अमुक वार खुशी ना आशू आवी जता मने जोई तमारी आखो माा थी आशू जो नेत्र बता चाती साथे लगावी आने मने जोई ता आख माथी आशू आवता अने तमेशु करता तो मने चाती साथे लपावी देता मुखे बोलता बोल मीठा मीठा जी बला के मा भार भूलू पिता जी मुखे बोलता बोल मुखे ले मोड़ू मोड़े थी मारा माटे मीठा मीठा सब्दो बोलता बेटा वाला दिका आउ बोले ने तो के भी मुखे बोलता बोल मीठा मीठा जी मुखे बोलता मिठा मिठा बोल पिता जी पची जो हतो बाड हुँ आज सूधी जाने ओ पूरेस आपनो गूण एक न आवे अत्या सूधी हुँ नानो बाड़क अजाने हो तो अजान था मैं आपके ये आपने जो मुझ पर ये उपकार किये है तमें जे उपकार करया छे जे प्रेम मने आपने जे जे संसकार आवे बता धी हुँ आजान तो बाड़क वातो मने खबर हती नई पन हवे खबर पड़ी गये चे लेका जाने उरे आपनो गूण एके न आवे उर एक पन गूण आवे उर अंदर रदय दिल मा तमारो एक पन गूण आवे ओ नत्या सूधी जीवतो राक से जो हयाती तमारी अमारी हसे जो जगन्नादी पर पने जीवतो राक से तो जैंने सुधी जीवतो राक सेसे दील थी साचे सदाजी लेके सदाने माटे कायमने माटे हुँ दिल थी प्राथना करीश के पला कैम आबार भुली पिताजी दिल्थी तमारा माटे हूँ प्राथना करिश तमारो आबार हूँ क्यमनो बुलिश भणे भावथी जो गणे चंद सारा पित्र भक्ति पामीन थाशे न ठारा जो सब्दो पकड़ भणे भावथी जो गणे चंद सारा भावथी कोई मन्थी बणे चे अने गणे चंद सारा एलेके सारा चंदो समझे भावथी जे बणी अने सारा संदो ने समझे चे पित्रु भक्ति पामीन थाशे न ठारा पित्रु नी भक्ति पामी एक अईदियस नठारो एलेके नकामो ओके बगस आपने गवी नलायक व्यक्ति छे नठारो व्यक्ति छे तो एवो थसे नई पने बावती जो गुणे चंद सारा बावती जे मन्थी बणसे अने सारा संदोनु शेवसे तो पित्रु भक्ती ने एपामसे तो कोई दियोस नठारो गयक्ती बनसे नई रुडु ग्न्यान लई लागसे शूब कामे रचा छे रुडा चंद दलपतरामे पिता आजी रुडु अले के सारु ग्न्यान लई लागसे शूब कामे सारु ग्न्यान लई अने तमे शूब कामों मा लागसो तमे जो सारु ग्न्यान ले शो तो तमारा सूब इले सारा काम्म कोई सारु गन्यान त्मारा काम noises कोई सारी र जन्तला सरसेवा जन्तल पतल मेल सरसेवा जन्तलर पतल पतल फ हैं पूलो भले बीजु बदू माब अपने बुल शो नहीं अगणीत छे उपकार ये ना एकदी शर्षो नहीं ये विशर्षो नहीं माब अपना अगणीत जए कईदी श घणायनी एकला उपकारो आपने उपकारो अपने बुलायवा नथी एद दलपत्रा महीं ये क्या छे कि तमें जे मारी उपकारो करया छे तमें मने पोते दूख वेठी अने मने बचावे ओ छे मने सारा संस्कार आप दूख पने मने खिबर हती नहीं के तमें सुसूँ काम कर्यों छे मारा माटे पना वे मने खबर पड़ी गे छे के तमें मने केटलू मारा माटे काम कर्यो छे तो तमारों आबार हुँ घये रिते भूलू तो अहीं आ दलपत्रामे पोता ना पिता विसे करे लिव अने पोता नों माने लो आभार हियां भेक्त करे ओ छे तो यहां आपडों आ काविय Brave पिता नी शेवा कवी दलपत्रामनुकारिये पूरू थाय छे कोई पूंट डाउट होए तो जारे लाइव था यह तैरे question करी लिया जो ओके चलो आउजो गुडबाई